Everyone welcome back to MES classes. और आज का जो वीडियो है बड़े ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है, जो आपको ही बड़ा यूजफुल होगा, यूजफुल लगेगा भी आपको। mass noun, आपने proper noun, common noun, countable, collective, बहुत सारे नाउन के काइंड्स आप पढ़े हैं। आज हम पढ़ेंगे mass noun क्या है, बड़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, तो please watch this video till end, last तक देखें, ज़रूर कुछ ना कुछ आपको सीख के जाएंगे इस वीडियो से। तो क्या है mass noun हम जानेंगे। Some nouns are generally used in singular form, but when they are used in plural form and this meaning change. ऐसे कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जो मटेरियल नाउन, जिसको हम काउंट नहीं कर सकते हैं, लेकिन मटेरियल भी है, एब्स्ट्रैक्ट भी नाउन है, उसको हम plural form में फॉर्मेट नहीं कर पाते या चेंज नहीं कर पाते हैं, उसको plural form नहीं बनाते। जैसे iron, iron we know very well लोहा होता है, या मटेरियल नाउन है। तो यदि आयरन में हम यस जोड़ते हैं तो इसका पूरा टोटली जो मीनिंग है वो बदल जाता है। देखेंगे Irons, Irons मीन्स हो गया fetter, जंजीर। आयरन का मीनिंग ही चेंज हो गया। जैसे ही आयरन में हम लोग यस जोड़े, Irons, Irons का मतलब हो गया fetters, जंजीर। अब देखेंगे wood, we know daily meaning of wood, लकड़ी होता है। और जैसे वुड में यस ऐड हुआ, आप देखेंगे यहाँ पे वुड में जैसे वुड से यहाँ पे, तो वुड्स का मतलब हो गया Forest, जंगल। Water, we don't, we know very well, हम लोग अच्छे से जानते हैं Water, water मीन्स पानी होता है। और Water को हम, आ, ऐसा कह सकते हैं कि इसको हम plural form में चेंज नहीं कर सकते हैं, या, आ, मटेरियल नाउन है। अगर इसमें हम यस लगाते हैं तो इसका मीनिंग ही चेंज होता है waters, और Water का मतलब हो गया नदियाँ, rivers. फिर देखेंगे Force, force बल होता है, और जैसे Force में आप यस करते हैं forces, तो forces का सेंस हो गया Army. तो यह है mass noun, जिसमें यस या यस लगाने, यस लगाने से उसका जो मीनिंग है, जो भाव है, बिल्कुल परिवर्तित हो जाता है, चेंज हो जाता है, उसे कहते हैं mass noun. अगर थोड़ी सी भी आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like share subscribe my channel. Thank you watching for my video.